Hello friends, welcome to my channel cookery point. दोस्तों, आज हम बहुत ही टेस्टी गर्मा गर्म Alu Ke Pakode बनाने जा रहे हैं। बहुत ही सिंपल और फटाफट बनने वाली डिश है, लेकिन टेस्ट भी उतनी ही बहुत ज़्यादा होती है। तो देखते हैं इसके लिए लगने वाले इंग्रेडिएंट्स। यहाँ पर मैंने लिया हुआ है एक बड़ी कटोरी भरकर बेसन, एक चुटकी भर के हींग, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, एक चुटकी हल्दी पाउडर, स्वादानुसार नमक और स्लाइस किया हुआ आलू, जिसका छिलका उतारकर मैंने इस तरह से स्लाइसर की मदद से इसे स्लाइस कर लिया है। और आधे घंटे तक मैंने इन आलूओं को स्लाइस करके पानी में भिगो कर रखा हुआ था। बाद में मैंने इन्हें पानी से निकाल लिया है अच्छी तरह से। और इसके अलावा हमें चाहिए होगा कुकिंग के लिए ऑयल। अब हम देखते हैं कि इस बैटर को किस तरह से रेडी करना है। ये सारी चीज़ें जो हमने ली हुई है, ये सारी चीज़ें हम बेसन में डाल देंगे। फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते हुए इसका एक बैटर बना लेंगे। इस तरह से कोई भी लम्स इसमें ना रहे और इस तरह का स्मूथ बैटर हमें चाहिए होगा। देख सकते हो आप कंसिस्टेंसी, मुझे लगभग आधे ग्लास से ज़्यादा ही पानी इसमें लगा हुआ है। अब जैसे ही हमारे ये घोल, ये बैटर रेडी हो जाता है, तब हम इसमें डालेंगे गरम किया हुआ ऑयल एक चम्मच इस तरह से, और फिर से हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ऑयल के साथ। हमारा ऑयल जो है बहुत अच्छी तरह से गर्म हो चुका है, तो हम एक एक पोटैटो की स्लाइस जो है, आलू की स्लाइस इस तरह से इस बैटर में डिप करेंगे इस तरह से, और इसे ऑयल में डाल देंगे। इसी तरह से हम सारे ही पकोड़े फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह से। आंच को मध्यम रखिएगा, बहुत ज़्यादा फास्ट आंच ना रहे। ये हमने दोनों तरफ से अच्छे से इन्हें फ्राई कर लिया है। अब ये गोल्डन ब्राउन कलर में आ चुके हैं, तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। इसी तरह हम दूसरे भी और सा, सारे ही पकोड़े हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। गैस को जो है हम मध्यम ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा इसे हाई फ्लेम पर ना रखें, वरना ऊपर की लेयर जो है जल जाएगी और बेसन अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसी तरह से हम सारे ही पकोड़े फ्राई कर लेंगे। इस तरह से गर्मा गर्म और टेस्टी Alu Ke Pakode जो है बनकर एकदम रेडी है। बहुत ही सिंपल स्टाइल है, फटाफट से बन जाते हैं। आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी है हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। आपने अगर अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे नए वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं ऐसी ही एक टेम्पटिंग और डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड एंजॉय।